खबरे तो आप बहुत देखते हूँगे लेकिन खबरों को गहराई से जाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाएं IPL के बहाने विराट कोली वर्ल्ड कब जीतने के सपने देख रहे हैं लेकिन असल बात तो ये है कि विराट कोली के सपने कहीं अधूरे न रह जाएं ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि विराट की पूरी सेना की IPL के मैचों में फॉर्म खराब हो गया है हालकि टीम इंडिया के सबसे अनुभवी बल्लेबाज और कीपर महेंदर सिंग धोनी का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा है लेकिन उन्हें छोड़कर बाकी सभी खिलाडी आउट आफ फॉर्म चल रहे हैं हालकि विराट कोली का शुरुवाती मैचों में प्रदर्शन काफी बेकार रहा लेकिन विराट की धार फिर से दिखाई देने लगी है भारते टीम के उपकप्तान रोहित शर्मा का बल्ला अब तक खामोश है IPL के अधिकतर मैचों में उनका बल्ला नहीं बोला दूसरे ओपनर शिकर धवन की दाहार भी अब तक नहीं सुनाई दी वहीं ओपनर बल्लेबाज लोकेश राहुल का बल्ला भी IPL के मकाबलों में खामोश ही नजर आ रहा है राहुल रन बनाने में कामयाब नहीं हो पा रहे हैं और अपनी टीम की तरफ से कोलकता के खिलाफ खेलते हुए बार बार उन्हें निराश किया लोकेश का ये खराब प्रदर्शन उन पर भारी पड़ सकता है राहुल विश्वकप के लिए भारत्य टीम का हिस्सा हो सकते हैं और टीम में तीसरे ओपनर बन लिबास के तौर पर वो इंगलेंड जा सकते हैं लेकिन अब उनका ऐसा ही खराब फॉर्म जारी रहा तो हो सकता है उनका विश्वकप में खेलने का सपना तूट जाए टीम के मिडल ओर्डर की बात करें तो वो खिलाडी भी आईपियल में कुछ खास कमाल नहीं कर पा रहे विजेशंकर से उम्मीद थी कि आईपियल में वो कुछ कमाल दिखा कर जगा पक्की करेंगे लेकिन उनका फॉर्म भी बेहत खराब चल रहा है दूसरी और हार्दिक पान्डिया भी अपने रंग में नहीं दिखाई दे रहे ना ही उनका बल्ला चल पा रहा है और ना ही उनकी बॉलिंग ऐसे मैं वर्ल्ड कप खेलने के ख्वाब देख रहे हार्दिक पान्डिया को भी अब सम्हलना होगा ये तो वर्ल्ड कप टीम के मिडल लॉडर की बात हो गई अब हम बात करते हैं बोलर्स की तेज गेंदबाजों में भुबनेश्वर कुमार का प्रदर्शन ठीक ताग देखने को मिल रहा है लेकिन मुहमद शमी की कसी हुई गेंदबाजी अभी तक दिखाई नहीं दी हालकि स्पिनर्स में यजुवेंदर चहल की बॉल की धार अब तक बरकरार है लेकिन कुल्दीप यादव का खास प्रदर्शन अब तक देखने को नहीं मिला ऐसे में वर्ल्ड कप की टीम IPL में धेर होती नजर आ रही है क्या बेरोजगारी आपकी सबसे बड़े परिशानी है और क्या आपको भी बहुत पढ़ने के बाद कोई जॉब नहीं मिल पा रहा पैसे कमाना चाहते तो हैं लेकिन कोई रास्ता समझ ही नहीं आ रहा अगर ये समस्याएं आपकी हैं तो इसका समाधान हमारे पास है डिजिटल तक्नीक के इस दमाने में वो लोग रोजगार की बिलकुल फिक्र नहीं करते जिनके पास डिजिटल तक्नीक का पूरा ज्यान होता है इस ज्यान को पाने के लिए आपको सीखने होगी डिजिटल मीडिया जिसको केवल तीन महिने सीखने के बाद ही आपके पास नौकरी और व्यवशाय करने के हजारों विकल्प खुल जाएंगे इस कोर्स के बारे में जारा जानकारी के लिए कॉल करें 900 1299672